नमस्कार, ममता के किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मटर मखाने की सब्ज़ी। मटर मखाने की सब्ज़ी खाने में टेस्टी होती है और हेल्दी भी बहुत होती है। तो आज देखें हमें इसके लिए क्या क्या सामान चाहिए। हमने एक कटोरी मखाने ले लिए हैं, एक कटोरी ही हमने मटर ले लिए हैं। तीन से चार टमाटर जिनको हमने काट लिया है। लहसुन, अदरक, हरी मिर्च हमने ली है। आठ से दस हमने काजू लिए हैं। नमक लिया है हमने, कसूरी मेथी, हल्दी, पिसा धनिया, देगी लाल मिर्च का हम इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हम हरी मिर्च भी डाल रहे हैं और काली मिर्च भी डालेंगे। इसी के साथ हमने फ्रेश क्रीम लिया तीन से चार चम्मच। हींग हमें चाहिए। साथ में हमें खड़े गरम मसाले लेंगे। दो साबुत लाल मिर्च, एक दालचीनी का टुकड़ा, आठ से दस काली मिर्च, चार से पाँच हमने लौंग लिए, जीरा लिया है और दो तेज पत्ते लिए हैं। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे बटर और हम ऑयल का इस्तेमाल करेंगे। कढ़ाई को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। हम इसमें एक चम्मच के करीब तेल डालेंगे। पहले मखानों को फ्राई करेंगे। इसी के साथ हमारा पानी उबल रहा है, जिसमें हम मटर को बॉईल करेंगे। मखाने डाल देंगे इसके अंदर। अब हम मखानों को हम रोस्ट कर देंगे, इसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। पानी हमारा उबलना शुरू हो गया। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। मैं ताज़े मटर का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहो तो फ्रोज़न मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें आधा चम्मच के करीब नमक डाल देंगे। क्या था ये? मखाने।
खाने। करो करो करो।
मखाने हमारे भुन गए हैं, अब हम इनको निकाल लेंगे। अब हम इसी कढ़ाई में तेल डाल लेंगे। एक सर्विस स्पून के करीब हम तेल डाले तेल डालेंगे इसमें। साथ के साथ हम इसमें खड़े गरम मसाले सारे डाल देंगे। लाल मिर्च को हम रोक लेंगे थोड़ी देर के लिए। इसी के साथ हम इसके अंदर टमाटर डाल देंगे। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च को भी डाल देंगे हम। और काजू हमने जो रखे थे वो भी हम इसी के साथ डाल देंगे। थोड़ी देर इसको भुनने के बाद हम इसमें लाल मिर्च डालेंगे। अब हम इसके अंदर लाल मिर्च डाल देंगे और इसको ढक देंगे ताकि हमारे टमाटर जो हैं वो सॉफ्ट हो जाएं।
टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसको पीस लेंगे, थोड़ी देर ठंडा करके इसको पीस लेंगे और उसके बाद हम इसको छान लेंगे। हम वही वाली कढ़ाई का इस्तेमाल कर रहे हैं दोबारा। तेल डालेंगे हम इसमें दो से तीन चम्मच के करीब। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे बटर। बटर आप पहले डालोगे तो बटर जल जाता है, इसलिए बटर आप तेल डालने के बाद ही डालें। अब हम इसके अंदर हींग डालेंगे। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे जीरा। इसी के साथ हम इसमें हम देगी लाल मिर्च डाल देंगे, जिससे सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आएगा। मसाला हमने पीस लिया, वो डाल देंगे इसमें। थोड़ी देर भूनने के बाद अब हम इसमें मसाले डालेंगे। हल्दी डालेंगे हम। पिसा हुआ धनिया हम दो से तीन चम्मच के करीब डालेंगे। इससे सब्ज़ी गाढ़ी हो जाती है अच्छी तरह। नमक का इस्तेमाल करेंगे हम। नमक ध्यान से डालेंगे क्योंकि हमने उबलते हुए मटरों में भी नमक डाला है। मसाला हमारा भुन रहा है। अभी हम इसको दो से तीन मिनट और पकाएँगे। अब हम इसमें मटर डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें मखाने भी डाल देंगे। तेज गैस पे भूनेंगे हम इसको। आप चाहें तो इसमें काजू भी डाल सकते हैं, ड्राई रोस्ट करके। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। मैं गर्म पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ इसमें। अब मैं इसको दो से तीन मिनट आस्ता गैस में ढक के पकाऊँगी। जितनी मुझे ग्रेवी चाहिए मैं उतनी रखूँगी। इसी के साथ मैं इसमें कसूरी मेथी डाल दूँगी।
अब हम इसमें थोड़ी सी क्रीम डाल देंगे। ये देखिए, सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। इसको हम ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे, क्योंकि ठंडी होने के बाद ही गाढ़ी हो जाएगी अपने आप ही। इसी के साथ इसके ऊपर हम थोड़ी सी क्रीम डाल देंगे। अगर आपके पास क्रीम ना हो तो आप मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मटर मखाने की सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। आप इसका एक बार अपने घर में ट्राई ज़रूर करें। ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और हेल्दी भी होती है। अगर आपको मेरे बनाई मटर मखाने की सब्ज़ी अच्छी लगी है तो आप ममता के किचन को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने कमेंट्स देना ना भूलें। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई डिश के साथ। नमस्कार।